गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज का जो हमारा रिवीजन का टॉपिक रहेगा वो जो जितना हम लोगों ने कल नाइन तक के जो numerical देखे थे, अब उससे आगे जो है कि हम numerical देखेंगे। ठीक है, तो आज हमारा जो है कि क्वेश्चन नंबर टेन होगा। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है। क्वेश्चन है कि दो समान लंबाई वाले तार, तांबे के तार ए और बी के क्रॉस सेक्शनल एरिया यानी अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल जो है कि उसका रेशियो पाँच अनुपात एक है। तो वायर ए का रेजिस्टेंस बी के टर्म्स में हमें फाइंड करना है कि कितना होगा। तो कहने का मतलब ये है कि देखिए हमारे पास एक ये वायर है, दूसरा ये वायर है, ठीक है, दोनों की लेंथ क्या है, सेम है, एल एल है। ये वायर ए है और ये वायर बी है। तो इस केस में क्या है, अगर इसके एरिया को अगर ए ए मान लूँ और इसके एरिया को अगर मैं ए बी मान लूँ, ठीक, तो उस केस में क्या है कि अगर ए और बी का जो अनुपात है वो कितना है, फाइव इज टू वन, ये गिवन है क्वेश्चन में। तो अब पूछ रहा है कि हमें क्या निकालना है कि आर ए का जो है आर बी के टर्म्स में कितना रेशियो होगा, ये हमसे पूछ रहा है। तो देखिए कैसे सॉल्व होगा। तो हमें पता है कि क्या है, R is equal to rho L by है। तो इस केस में आर इज इक्वल टू जब हमारा रो एल बाई ए होगा तो यहाँ पर क्या क्या चीज़ें जो है कि कांस्टेंट रहेंगी। तो यहाँ पे जो चीज़ें कांस्टेंट रहेंगी, देखिए एल हमारा जो है कि कांस्टेंट होगा, साथ में जो है कि रो जो है वो एक ही मटेरियल का है यानी कॉपर का है। तो इस केस में क्या होगा, R inversely proportional to one upon A, ठीक। तो अब हम यहाँ से क्या कह सकते हैं कि देखिए अगर, अगर आर हमारा वन अपॉन ए है, R proportional to one upon A है, तो इस केस में अगर हम बात करेंगे R A upon R B की, ठीक है, तो इस केस में क्या होगा, ये हो जाएगा R B sorry A B upon A A, ठीक है। तो यहाँ हमें क्या चीज़ गिवन है, यहाँ हमें गिवन है कि ए ए रेशियो ए बी जो हमारा वो कितना है, फाइव इज टू वन है, और हमें निकालना किसका है, ए बी रेशियो ए के टर्म्स में। तो अब यहाँ से क्या हो जाएगा, R B ratio R A किसके बराबर हो, मतलब सॉरी आर बी नहीं ए ए, यानी A B ratio A A कितने के बराबर होगा, वन रेशियो फाइव के, ठीक है, फाइव इज टू वन है तो ये किसके बराबर हो जाएगा, वन इज टू फाइव के। तो यहाँ पे ये वैल्यू हमने अगर रख दिया तो कितना हो जाएगा, R A upon R B is equal to one upon five, ठीक। तो आर ए का हमें निकालना था तो R A is equal to कितना हो जाएगा, one upon five R B, ये इसका सोल्यूशन है। तो आर ए, आर ए का जो रजि मतलब ए वायर का रेजिस्टेंस बी के टर्म्स में अगर हम निकालेंगे तो कितना आएगा, one is one upon five, ठीक। तो उसी चीज़ को आप लोगों ने सॉल्व किया है।
देखिए वायर ए के लिए कितना हो जाएगा, R A inversely proportional to one upon A A B के लिए वन अपॉन ए बी। अब हम इनको क्या कर रहे हैं, इक्वेशन वन और टू को जो है कि डिवाइड कर देंगे तो हमें क्या चीज़ मिल जाएगा, R A is equal to one upon five R B. ठीक, चाहे तो ऐसे कर लें या फिर जैसे बताया था वैसे कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे ये कह रहा है कि यदि पांच प्रतिरोध two ohm, three ohm, five ohm, seven ohm और नाइन ओम के सीरीज में कनेक्ट हैं, तो सीरीज में कनेक्ट है तो और इनके जो सिरे हैं उनके टर्मिनल्स के बीच हमने टू थर्टी वोल्ट जो है कि एक टू थर्टी वोल्ट का एक वोल्ट सोर्सेस कनेक्ट है, तो उस सर्किट में प्रवाहित होने वाली करेंट का मान और रजिस्टर के सिरों पर वोल्टेज का मान हमें निकालना है। तो क्वेश्चन हमसे क्या कर रहा है, क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि एक हमारे पास पांच रजिस्टर हैं, एक हो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है, पांच रजिस्टर है, इनके अक्रॉस हमने एक वोल्टेज सोर्स लगाया है, कितने वोल्ट का, टू थर्टी वोल्ट का, ठीक। और रजिस्टर की वैल्यू कितना है, सबसे पहले टू ओम का है, इसके बाद यहाँ पे थ्री ओम का है, ठीक है, फिर ये कितना है, फिर फाइव ओम है, फिर सेवन ओम है, फिर नाइन ओम है। तो ये हमारे साथ क्या है, सीरीज में कनेक्ट है, ठीक। तो अब पूछ रहा है कि इस सर्किट में कितना करंट फ्लो होगा, ठीक है। तो इस सर्किट में कितना करंट फ्लो होगा, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो हमारे पास रजिस्टर हैं सीरीज में के, उनको हम क्या करेंगे, पहले इनका इक्विवेलेंट निकालेंगे। इक्विवेलेंट कैसे निकलेगा, तो देखिए दो ohm, three ohm, five ohm, seven ohm और नाइन ओम, ये सब किसमें है, सीरीज में कनेक्ट हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं कि अगर कोई रजिस्टर अगर सीरीज में कनेक्ट होता है तो उस केस में हम उसको कैसे सॉल्व करते हैं, तो R equivalent is equal to कितना, R one plus R two plus R three plus R four plus R five, ये होता है। तो उसी तरीके से हम इसको निकाल जोड़ लेंगे जितने भी हमारे रजिस्टर हैं, तो two ohm plus three ohm plus five ohm plus seven ohm plus nine ohm, तो कितना मिलेगा, two three five, five ten, seven seventy nine, twenty six ohm. ये हमारा क्या है, आर इक्विवेलेंट है, ठीक है। तो आर इक्विवेलेंट हमें निकल गया। तो अब हमसे पूछ जो करंट की वैल्यू पूछ रहा है तो वो हम चीज़ें निकाल लेंगे। तो I is equal to कितना हो जाएगा, we by are होता है, तो वी का मान कितना है, two thirty by twenty six, इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो वो वैल्यू आ जाएगा। तो देखिए ये हमारे पास रजिस्टर है, ठीक, इस पर 230 वोल्ट का हमने सोर्स लगाया है। हमारे पास क्या है, सीरीज़ कनेक्शन है। तो अगर हमने जब उसको सीरीज़ कनेक्शन अगर लगाया तो यहाँ से हमने आर इक्विवेलेंट 26 निकाल लिया। तो अब हमारा जो सर्किट बनेगा वो कुछ ऐसा बन जाएगा कि नहीं, ये हमारा क्या चीज़ है, ये हमारा आर इक्विवेलेंट है, ठीक है। तो आई की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगा कितना, two thirty by twenty six, तो आंसर आया कितना, eight point eight four ampere, ठीक। तो आई की वैल्यू हमें मिल गया। अब आई की वैल्यू यहाँ से मिल गया कितना हो गया, 8.84। अब देखिए, अब हमें सभी जितने भी हमारे पास रजिस्टर हैं, सभी रजिस्टर के अक्रॉस हमें क्या निकालना है, वोल्टेज निकालना है। तो देखो, हमें पता है कि सीरीज में क्या होता है, सीरीज में जो है करंट इक्वल होता है और वोल्टेज अलग-अलग होता है। तो 2 ओम के अक्रॉस सपोज किया जो वोल्टेज होगा वो कितना है, वी वन है। तो अब एक चीज़ बताओ आप कि वी वन के मतलब जो हमारा 2 ओम का रजिस्टर है, इस 2 ओम के रजिस्टर के अक्रॉस हमारे पास जो करंट फ्लो हो रहा है वो कितना फ्लो हो रहा है, यही आई ही तो जा रहा है। तो ये इस वी वन की वैल्यू कितना होगा, V one is equal to कितना, आई इंटू आर वन, यही ना होगा। और आर वन की वैल्यू कितना है, 2 ओम है, तो eight point eight four into two हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा, टू फोर जाए टू एट जा sixteen, seventeen point six eight volt, ये हो गया। सिमिलरली we to के क्रॉस भी कितना हो जाएगा, वी टू के अगर निकालेंगे तो यहाँ पर भी करंट आई जा रहा है, तो V two is equal to कितना हो जाएगा, आई आर टू, ठीक है। सिमिलरली 5 ओम के क्रॉस भी वही होगा, I R, I R three, I R four और I R five. तो उसी चीज़ को यहाँ पे जो है सॉल्व किया गया है कि 2 ओम के अक्रॉस, 2 ओम के अक्रॉस जो विभवांतर यानी वोल्टेज जो होगा वो वी वन सपोज किया, I R one हो गया, तो आई की वैल्यू 8.84, आई की वैल्यू कितना हो जाएगा 8.84, ठीक। तो 8.84 इंटू टू, तो इतनी आ गई। अब 3 ओम के क्रॉस अगर हम निकालेंगे तो उसकी वैल्यू कितना हो जाएगा, 3 ओम के क्रॉस अगर हम निकालेंगे तो हमारा वी टू था, ठीक है, तो 8.84 इंटू थ्री, ठीक। सिमिलरली 5 ओम के अक्रॉस, 7 ओम के अक्रॉस और इसके बाद 9 ओम के अक्रॉस जो है वोल्टेज हम यहाँ से कैलकुलेट कर लेंगे। मुझे उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। फिर नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि जो सर्किट गिवन है, ये सर्किट है हमारे पास, तो इसमें हमें कैलकुलेट करना है क्या चीज़, पहला आर इक्विवेलेंट, दूसरा टोटल करंट, तीसरा जो रजिस्टेंस है, मतलब टोटल करंट है। जितने भी हमारे पास एलिमेंट हैं सभी में हमें करंट की वैल्यू निकालना है, सब में वोल्टेज ड्रॉप निकालना है, ठीक है, और पावर निकालना है। तो जो क्वेश्चन अभी हमने ऊपर सॉल्व किया था सेम उसी टाइप का है, तो एक एक करके हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो देखिए, अगर हम पहले क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो पहले वाले क्वेश्चन में अगर हमें आर इक्विवेलेंट अगर फाइंड करना है तो उस केस में ये क्या है, ये तीनों हमारे सीरीज में है, तो R equivalent is equal to क्या हो जाएगा, सीरीज का R one plus R two plus R three ये होता है। तो उस केस में कितना हो जाएगा, twenty plus thirty plus fifty ohm, तो कितना हो जाएगा फिफ्टी और फिफ्टी हंड्रेड ओम। तो ये हमारा क्या चीज़ निकल गया, आर इक्विवेलेंट। पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब देखिए दूसरे क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो हमारा जो है आर इक्विवेलेंट कितना आया है, हंड्रेड ओम, ठीक है। टोटल करंट पूछ रहा है हमसे, ठीक। तो टोटल करंट सपोज किया हमारे पास आई है, तो I is equal to कितना हो जाएगा, R equi sorry V I is equal to हो जाएगा वी अपॉन आर इक्विवेलेंट, ठीक है। तो वी की वैल्यू कितना है 125 और आर इक्विवेलेंट का वैल्यू कितना है 100, तो कितना आ जाएगा 1.25 एम्पियर। ये हमारा क्या हो गया दूसरा क्वेश्चन, ठीक। फिर थर्ड क्वेश्चन की अगर हम बात करें, देखिए थर्ड क्वेश्चन में कि, कि, क्या क्वेश्चन पूछ रहा है कि प्रत्येक में जो है कितना करंट फ्लो होगा प्रत्येक परिपथ में। प्रत्येक परिपथ का मतलब इसके क्रॉस फिर ट्वेंटी ओम, थर्टी ओम और फिफ्टी ओम के क्रॉस कितना करंट हमारा फ्लो होगा। तो एक चीज़ बताइए, हम जानते हैं कि जो सीरीज होता है, सीरीज में जो करंट क्या होता है सभी में इक्वल फ्लो होगा। तो हम कह सकते हैं कि आई टू ओम बराबर होगा I sorry twenty ohm is equal to thirty ohm, आ फिर फिफ्टी ओम के क्रॉस भी जो करंट फ्लो होगा आई फिफ्टी ओम, ये कितना होगा one point two five ampere ही तो होगा, ठीक है। फिर अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ हमसे क्या कह रहा है कि सॉरी हाँ क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कह रहा है कि वोल्टेज ड्रॉप हमें निकालना है। तो वोल्टेज ड्रॉप अगर हम निकालेंगे तो ट्वेंटी ओम के क्रॉस कितना वोल्टेज आएगा, तो देखिए इसमें जो करंट आ रहा है वो कितना है one point two five ampere है, ठीक है। और इसके बाद रजिस्ट इसके क्रॉस जो रजिस्टर है, मतलब रजिस्टर की वैल्यू कितना है ट्वेंटी ओम है, तो V twenty ohm is equal to कितना हो जाएगा twenty into one point two five. अगर इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा ज़ीरो फाइव टू, इसके बाद ट्वेंटी फाइव, तो ये हमारा कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव वोल्ट, ठीक है। फिर सिमिलरली अगर हम बात करेंगे थर्टी ओम के क्रॉस, तो V thirty ohm is equal to कितना आई इंटू आर होता है, तो आई की वैल्यू कितना है one point two five into thirty, जो आएगा आंसर आप लोग देख लीजिएगा, आंसर इसका कितना आएगा thirty seven point thirty seven point five volt, ठीक है। सिमिलरली अगर हम फिफ्टी ओम के क्रॉस अगर निकालेंगे तो V fifty is equal to कितना आई इंटू आर, तो कितना हो जाएगा one point two five into fifty, तो इसकी वैल्यू हमारे पास कितना आ जाएगा, इसकी जो वैल्यू आएगी अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा सिक्सटी टू पॉइंट फाइव वोल्ट, ठीक। तो हमने वोल्टेज भी निकाल लिया, तो ये रहा हमारा फोर्थ क्वेश्चन का सोल्यूशन। अब हमारे पास जो फिफ्थ क्वेश्चन है, फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जितने भी हमारे पास सर्किट मतलब सर्किट है उसमें हमें क्या निकालना है, व्यय शक्ति यानी पावर निकालना है। तो P is equal to हम क्या जानते हैं, V into आई होता है। तो देखिए V की वैल्यू कितनी है 125 और I की वैल्यू कितना था 1.25। तो अगर हम इसकी वैल्यू निकालेंगे तो हमें कितना मिलेगा, हमें मिलेगा 156.25 वाट। ये इसका आंसर है, ठीक है। तो ये इसका पूरा सोल्यूशन है, आप लोग देख सकते हैं। आर इक्विवेलेंट हमारा 100 ओम आया था, करंट हमारा 1.25 एम्पियर आया था, ठीक है। प्रत्येक परिपथ में जो करंट की वैल्यू थी तो I is equal to I twenty, I thirty, I fifty is equal to one point two five ampere आया था। वोल्टेज ड्रॉप वी वन की वैल्यू ट्वेंटी फाइव वोल्ट, ठीक, वी वन की वैल्यू ट्वेंटी फाइव, वी टू की वैल्यू वैल्यू thirty seven point five और वी थ्री की वैल्यू कितना आ गया था, वी थ्री का मतलब फिफ्टी ओम के क्रॉस सिक्सटी टू पॉइंट फाइव, ठीक है। फिर पावर की अगर हम बात करेंगे, अच्छा ईच रजिस्टर के क्रॉस पावर अगर निकालना था तो देखिए अगर ईच रज, मतलब जितने भी हमारे पास रजिस्टर है उनके क्रॉस अगर हम निकालेंगे तो अगर हम निकालेंगे पी ट्वेंटी ओम के क्रॉस तो वोल्टेज कितना था पी ट्वेंटी ओम के cross twenty five into current कितना हो जाएगा वन पॉइंट टू फाइव, तो उसके आधार पे इसको सॉल्व करेंगे तो थर्टी वन पॉइंट टू फाइव हो जाएगा, ठीक है। फिर हम बात करेंगे पी थर्टी ओम के क्रॉस, तो पी थर्टी ओम मतलब थर्टी ओम रजिस्टर का जो पावर होगा तो वोल्टेज की वैल्यू कितना था thirty seven point five into current की वैल्यू वन पॉइंट टू फाइव, तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा forty six point eight seven watt, ठीक।
फिर टोटल सॉरी अगर हम 50 ओम के क्रॉस अगर बात करेंगे तो सिमिलरली क्या हो जाएगा? वी थ्री इंटू आई तो कितना आ जाएगा? Seventy eight point one two five. तो ये प्रत्येक रजिस्टर का था। अगर हम टोटल पावर अगर बात करेंगे, टोटल पावर कुल पावर की तो कितना हो जाएगा? V into I we की वैल्यू कितना था? वी की वैल्यू था 125 और 1.25 का। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो 156.25 आएगा। तो ये हमारा हो जाएगा टोटल पावर। तो एक हम यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं, या फिर अगर हमें टोटल पावर निकालना होगा तो हमारे पास जो पावर होगा तो कितना होगा? P1 one plus P two plus P three यही ना होगा। यानी अगर हमारे पास अगर कोई भी सर्किट अगर होता है तो उस केस में तो इसके क्रॉस पावर मतलब इसका पावर और इसका पावर अगर हमें कैलकुलेट करना है, इसने इतना पावर कंज्यूम किया, इसने इतना कंज्यूम किया तो टोटल पावर कितना कंज्यूम होगा? तो P total is equal to या तो हम P one plus P two कर दें, या तो फिर हम डायरेक्टली जो है कि V into आई लगा दें तो उस केस में दोनों ही केस में जो है आंसर होंगे वो सेम होंगे। तो या तो हम इसको ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, या फिर जो है कि P is equal to V I लगा करके सॉल्व करें, या तो तीनों पावर को हम जोड़ दें या तो V into आई कर दें, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है? तो अगर हमें यहाँ क्वेश्चन ये गिवन है कि नीचे जो ये जो सर्किट दिया हुआ है, इस सर्किट के क्रॉस हमें निकालना है आर इक्विवेलेंट, ठीक है, ये पहला क्वेश्चन है। इसके बाद आई की वैल्यू को निकालना है, फिर जितने भी रजिस्टर लगे हैं उनके क्रॉस हमें वोल्टेज ड्रॉप और करंट की वैल्यू निकालनी है, ठीक। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे इस रजिस्टर को, ठीक है, तो ये देखिए कैसे कनेक्ट है। अगर हम यहाँ से करंट अगर फ्लो करा रहे हैं तो ये करंट यहाँ ऐसे जाएगा, फिर यहाँ होगा, फिर यहाँ ऐसे चला जाएगा, फिर इधर चला जाएगा, फिर इधर से होकर के ये ग्राउंड से फिर ये रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। तो इस केस में क्या है कि करंट जितना भी जा रहा है वो सभी रजिस्टर में इक्वल जा रहा है। तो हम ये कह सकते हैं कि कि ये जो तीनों रजिस्टर हैं, ये जो हमारे पास तीनों रजिस्टर हैं, ये क्या है, सीरीज में कनेक्ट हैं। तो अगर हम बात करेंगे आर इक्विवेलेंट की तो कितना हो जाएगा, two plus four plus six यानी ट्वेल्व ओम, ये हमारे पास क्या हो जाएगा इसका आर इक्विवेलेंट. इतनी बातें समझ में आई। जब हमारा आर इक्विवेलेंट अगर निकल गया, ठीक है, आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कितना आ गया, ट्वेल्व ओम, ठीक। तो जब आर इक्विवेलेंट हमने फाइंड कर लिया तो उस केस में हम आई की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। I is equal to कितना हो जाएगा, we by are equivalent होगा, और वी की वैल्यू कितना है, twenty four by R equivalent कितना है, ट्वेल्व, तो कितना हो जाएगा, टू एम्पियर। ये करेंट आ गया, ठीक है। जब ये करेंट आ गया तो उस केस में अगर हम इसके अक्रॉस ठीक है। अगर यहाँ पे करंट निकालें, चाहे यहाँ करंट निकालें या यहाँ करंट निकालें, सभी के क्रॉस अगर हम करंट निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा, I is equal to I two ohm is equal to I four ohm is equal to I six ohm, सभी के क्रॉस ही टू एम्पियर आएगा, ठीक है। तो ये हो, तो एक ये सॉल्यूशन हो गया, ठीक। इसके बाद जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि सभी के अक्रॉस जो है हमें वोल्टेज निकालना है। तो देखिए यहाँ पे कितना करंट आ रहा है, टू एम्पियर आ रहा है, ठीक है, टू एम्पियर यहाँ करंट आ रहा है। तो अगर हम वी टू ओम की बात करेंगे तो उस केस में कितना हो जाएगा, टू इंटू टू यानी टू इंटू टू यानी फोर वोल्ट। फिर ये हम निकालेंगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, four into two, four into two यानी एट वोल्ट ये हो जाएगा, और यहाँ निकालेंगे तो ट्वेल्व वोल्ट हो जाएगा, ठीक है। तो सभी के क्रॉस हमने वोल्टेज कैलकुलेट कर लिया, तो ये हो गया, बस इतना ही क्वेश्चन था। पहला क्वेश्चन हमारा क्या था, आर इक्विवेलेंट फाइंड कर लिया ट्वेल्व ओम, ठीक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, टोटल करंट टू एम्पियर, वो भी फाइंड कर लिया। प्रत्येक सर्किट में, circuit in the sense element में जो निकालना था करंट की वैल्यू, वो हमने निकाल लिया टू एम्पियर, ये सॉल्व हो गया। फिर नेक्स्ट क्या था हमारा, वोल्टेज ड्रॉप हमें फाइंड करना था, तो वो कितना हो जाएगा, वी वन फोर वोल्ट था ही, ठीक है, फिर एट वोल्ट हो जाएगा, फिर ट्वेल्व वोल्ट हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अच्छा, अब हमें निकालना है जो फिफ्थ क्वेश्चन है, व्यय शक्ति। अगर हम व्यय शक्ति की बात करेंगे तो देखिए I is equal to तो कॉमन है, कितना हो जाएगा टू एम्पियर, ठीक। अगर हम वी वन की बात कर रहे थे तो कितना था, फोर वोल्ट था, तो P is equal to कितना हो जाएगा, V one into I one, ये होगा। तो P is equal to P one into P, P one is equal to V one into I. तो इस केस में वी वन की वैल्यू फोर और आई की वैल्यू टू, तो एट, एट वाट ये हो गया। सिमिलरली अगर हम बात करेंगे पी टू की, तो पी टू भी हमारा कितना हो जाएगा, वी टू इंटू आई यानी एट इंटू टू यानी सिक्सटीन वाट ये हो गया, ठीक। फिर पी थ्री हो गया, तो इतना हो गया। अब व्यय शक्ति की बात कर रहे हैं तो पी मतलब टोटल पावर अगर हमें निकालना है, पी टोटल पावर, तो या तो हम डायरेक्टली वी इंटू आई का फार्मूला लगाते हैं जैसे यहाँ पे लगाया है। वी की वैल्यू कितना था ट्वेंटी फोर और आई की वैल्यू कितना था टू, या तो फोर्टी एट वाट आ गया, या फिर अगर हम, या फिर जो है हमारे पास जितने पावर आए हैं, कौन-कौन से पावर आए हैं, एट वाट का, ठीक है, इसके बाद फिर सिक्सटीन वाट का, फिर हमारे पास ये कितना है ट्वेंटी फोर वाट का। अगर इनको ऐड करेंगे तो सिक्सटीन ये ट्वेंटी फोर, अब प्लस का ये ट्वेंटी फोर, तो कितना आ जाएगा फोर्टी एट वाट। तो एक ये और ये दोनों क्या है, सेम है। या तो P is equal to V into I लगा दें, या फिर P T is equal to हम ऐड कर दें P one plus P two plus P three, इनसे भी हम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि एट ओम, फाइव ओम और सेवन ओम के तीन रजिस्टर पैरेलल कॉम्बिनेशन में कनेक्ट हैं। इस सर्किट के टर्मिनल्स पर कितनी वोल्टेज अप्लाई किया जाए कि फुल आवेशित शक्ति 350 वाट हो। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन क्या है कि थ्री ओम, फाइव ओम और सेवन ओम के ये पैरेलल में कनेक्ट हैं। ठीक है, तो हमने इनको पैरेलल में कनेक्ट कर लिया। अब कह रहा है कि इसके अक्रॉस कितना वोल्टेज हम लगाएँ कि इसमें जो पावर हो वो कितना हो, 350 वाट हो। ठीक है, ये डब्लू होगा तो 350 वाट हो। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले इसको सॉल्व करने के लिए हमारे पास करंट की वैल्यू पता होना चाहिए। तो ना करंट पता है, कुछ भी नहीं पता है, तो सबसे पहले हम यहाँ से क्या निकाल लेंगे, आर इक्विवेलेंट निकाल लेंगे। ठीक है, तो सभी के अक्रॉस हम आर इक्विवेलेंट निकाल लेंगे। ठीक है, तो हम अगर आर इक्विवेलेंट अगर निकाल लिए, ठीक, तो आर इक्विवेलेंट हमें पता चल गया। अब देखिए, अब हमें क्या निकालना है कि वोल्टेज की वैल्यू कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो न तो हमें आई पता है, हमें क्या पता है, देखिए P बराबर होता है V into आई। ठीक, तो अगर I की वैल्यू पता होता तो हम यहाँ पे P की आ, मतलब वोल्टेज की वैल्यू निकाल लेते P by V करके, तो I हमें पता ही नहीं है। ठीक है, न तो हमें वोल्टेज तो हमें फाइंड ही करना है। ठीक है, तो हम कैसे निकालेंगे, तो अब एक चीज़ देखिए, हम एक चीज़ ये जानते हैं, क्या चीज़ जानते हैं कि P बराबर होता है V into आई। ठीक है, और अगर हम बात करेंगे I, I तो हमें गिवन नहीं है, तो V into I is equal to फिर क्या हो जाएगा, V by R equivalent होगा। इसको हम लिख सकते हैं कितना, V square by R equivalent, ये हो जाएगा P की वैल्यू की नहीं, तो P is equal to इतना हो गया। अब हमें V की वैल्यू निकालना है, तो V is equal to कितना हो जाएगा, P into R equivalent है, यहाँ स्क्वायर है, इस स्क्वायर को अगर हम हटाएंगे, ठीक, तो इस स्क्वायर को हटाने के लिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे अंडर रूट हो जाएगा। यानी आर इक्विवेलेंट अगर हमें पता चल जाए तो हम वोल्टेज की वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं। ठीक, तो तो आर इक्विवेलेंट कैलकुलेट करने के लिए अब हमारे पास क्या होना चाहिए, ये पैरेलल में कनेक्ट है। ठीक है, तो हमें पता है कि one by R equivalent parallel वाला होता है तो कितना हो जाएगा, ये होगा one by three plus one by five plus one by seven. तो इसको सॉल्व करेंगे तो थ्री फाइव सेवन का हमने यहाँ एलसीएम लिया तो कितना हो जाएगा, Three into five into seven, ये हमारा एलसीएम हो गया, ठीक है। थ्री है तो कितना हो जाएगा, thirty five plus twenty one plus इसके बाद ये हो जाएगा फिफ्टीन। इनको हमने ऐड किया, ठीक है। तो ऐड करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, five one six five eleven one two two four three seventy one by three into five into seven इतना मिला, ठीक है। अब V is equal to क्या था, अंडर रूट में P into कितना सेवेंटी, मतलब आर इक्विवेलेंट था, ठीक है। तो जब वैल्यू को अगर हम पुट करेंगे तो कितना हमें मिलेगा, देखिए तो V is equal to power हमारे पास कितना है थ्री फिफ्टी, तो थ्री फिफ्टी इंटू कितना हो जाएगा seventy one upon three into five into seven, तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, तो ये टेन टाइम्स में कट कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा सात सौ दस बटा में तीन। जब हम इसका रूट निकालेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो कितना होगा, twenty two point six eight volt, ठीक। तो इस टाइप से हम इसको सॉल्व कर लेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। कल के बाद से आप लोग ये क्वेश्चन आगे के जो फिफ्टीन है, फिफ्टीन हो गया, सिक्सटीन हो गया, सेवनटीन, एटीन और नाइनटीन, ये आप लोग आगे क्वेश्चन इसको सॉल्व करिएगा, फिर हम अगली क्लास में इसको देखेंगे, ठीक है। Okay, thank you.